अस्सलाम welcome back to Progress Pioneer. मेरा नाम हसाम अयूब है। Adobe Photoshop की सीरीज़ में आज सेकंड वीक में lecture नंबर फाइव है। आज के lecture में हम लोग देखेंगे Blur Tool को, Sharpen Tool को एंड Smudge Tool को। सो लेट्स स्टार्ट इट। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं यहाँ से Blur Tool में। ये बेसिकली टूल्स ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होते, हम लोग इसे पर्सनली जो है यहाँ से इफ़ेक्ट्स में जाके यूज़ कर लेते हैं, फ़िल्टर्स में। तो वैसे हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले टूल की अगर हम लोग बात करें तो वो है Blur Tool. Blur Blur tool basically क्या करते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को Blur करता है। तो यहाँ पे हम लोग इसे अगर जूम करके देखें तो यहाँ पे मैं ब्रश का साइज़ थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पे इसकी स्ट्रेंथ भी हम लोग थोड़ी सी बढ़ा देते हैं। तो ये देखें यहाँ पे अभी ये है, हम लोग यहाँ पे क्लिक करके रखते हैं और मल्टीपल टाइम्स क्लिक करते हैं। तो ये देखें बिफोर एंड आफ्टर, ये इसने इस तरह Blur किया। इसी तरह इसमें सेकंड ऑप्शन है Sharpen का। तो Sharpen में क्या होता है कि ऑब्जेक्ट को, पिक्चर को वो ज़्यादा शार्प कर देता है। इसको हम लोग यहाँ पे अप्लाई करते हैं एक साइड पे, तो ये देखें, तो ये देखिए हम लोगों ने एक साइड पे Blur Tool इस्तेमाल किया और एक साइड पे Sharpen Tool। तो यहाँ पे दोनों में डिफरेंस देखें, बिफोर एंड आफ्टर। अब इसके बाद बारी आती है Smudge Tool की। Smudge Tool बेसिकली क्या करता है, Smudge Tool बेसिकली क्या करता है, ये स्मजिंग के काम आता है। किसी करेक्टर को अगर हम, किसी चीज़ को हम लोगों ने Smudge करना हो, थोड़ा सा स्ट्रेच करना हो, तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे मैं Smudge Tool सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे आके हम लोग यहाँ से Photoshop की जो लेगेसी ब्रशेज़ हैं उसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं Photoshop के लेगेसी ब्रश लोड किए हैं। उसके बाद यहाँ पे आके मैंने Photoshop के ये एम ब्रशेज़ में यहाँ पे ये लेगेसी में, लेगेसी में आने के बाद यहाँ पे हमारे पास एम ब्रशेज़ हैं, इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद इसे मैं थोड़ा सा रीसाइज़ कर लूँगा। रीसाइज़ करने के बाद यहाँ पे देखें, ये ये देखें, अगर आपको यहाँ पे इसका इफेक्ट नज़र आ रहा हो तो ये देखें, ये बेसिकली स्मजिंग के काम आता है। स्पेशली हम लोग बालों पे और फेस पे इसे इस्तेमाल करते हैं और बाज़ जगहों पे और बहुत सी जगहों पे इस्तेमाल होता है। अलहदा अलहदा फील्ड में अलहदा अलहदा तरह इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो ये बेसिकली इस तरह जो है ना काम आता है। तो आज के हम लोगों ने lecture में देखा Blur Tool, Sharpen Tool and Smudge Tool। इनकी प्रॉपर्टीज़ में इतना ज़्यादा कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ नहीं है। हाँ, अगर आप एडवांस लेवल पे जाएँ तो वहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें होती हैं, लेकिन आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट lecture में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।